Welcome to Sunil entertainment hindustani में सभी देशवासियों को सुस्वागतम है। और हमारे प्यारे देशवासियों, फिर से मैं हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ में, जो Sunil entertainment hindustani की तरफ से होंगे, जिसे देखने के बाद में आप लोग ढेर सारे एंजॉय करेंगे। तो हमारे प्यारे देशवासियों, चलिए शुरू करते हैं आगे की वीडियो के और आप लोगों के लिए इंटरटेनमेंट की दुनिया की तरफ से रूबरू कराते हैं। तो शुरू करते हैं। तो हम बताने जा रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से एक फीमेल सिंगर के बारे में, जिन्होंने अपनी आवाज़ के दम पर जो है अपनी वो दौर हासिल की, जो उस दौर में लता मंगेशकर जी, आशा भोसले जी पीक पर थे। उस समय उन लोगों के सामने टिके रहना बहुत मुश्किल की बात थी, मुश्किल ही नहीं नामुमकिन की ही बात थी। लेकिन इन्होंने अपनी आवाज़ के माध्यम से ऐसा जादू बिखेरा जो हम लोगों के आज भी दिल पर राज करती है और हमेशा करती रहेगी। और ऐसी वो सिंगर है जो उनको शायद बॉलीवुड में बहुत ही कम चांस मिला है, लेकिन जितना ही मिला है वो अपना ढेर सारा योगदान दिए है। तो हम उन्हीं के बारे में बताने जा रहे हैं और उन्हीं के सॉन्ग जो है डेडिकेट भी करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, जो आप तक पहुंचेंगे और उसे सुनेंगे भी। तो आइए जानते हैं, वो कलाकार का नाम है hemlata ji. जी hemlata ji जी hemlata ji. Hemlata ji का जन्म राजस्थान के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और उन परिवार में संगीत का माहौल तो था, लेकिन इनके लिए बहुत कठिन था, क्योंकि हमारे उस ज़माने के परंपरा के अनुसार बेटियां जो है बाहर निकल के ये संगीत की दुनिया में कदम नहीं रख सकती थी, क्योंकि उस समय में जो है बेटी को निकालने के लिए हर कोई बदनामी से डर लगता था और कोई भी घर को बेटी को बाहर जाने से मना करती थी, नहीं जाने देते थे। तो इनके लिए बहुत ही कठिन पल था वो। और उस पल से ये कैसे निकले, कैसे आगे बढ़े, तो वो उनका एक छोटा सा उदाहरण है कि एक बंगाल में ये पढ़ी पढ़ी वहाँ दुर्गा पूजा के समय में अपनी कल्चरल प्रोग्राम करती थी, गाती थी। तो उसी दौरान जो है एक रंजीत स्टूडियो में एक प्रोग्राम हो रही थी, तो उस प्रोग्राम के लिए इनको तैयार किया गया कि चलिए उस प्रोग्राम में जो है इनको अगर मौका दिया जाए तो शायद कुछ बात बन सकती है और इस ज़रिए जो है इनकी आवाज़ की पहचान भी बनेगी। और सबसे बड़ी बात ये थी कि सब तो लता मंगेशकर को माँ सरस्वती का रूप मानती है, लेकिन ये लता जी का जो है परम भक्त रही है। ये अपने आप को परम भक्त मानती है कि मेरे लिए लता जी जो है परम भक्त हूँ उसका। तो इनका एक बहुत बड़ा ओहदा था इसके लिए। तो इनकी पहचान उस स्टेडियम में गाने से हुई कि जैसे कि उस समय में जो है सिंगर को गाने से पहले जो है एक छोटा जो सिंगर होते हैं, वहाँ का जो लोकल सिंगर होते हैं वो पहले गाते हैं। तो उसके रूप में जो है इनको सिंगिंग का मौका दिया। जब इन्होंने सिंगिंग स्टार्ट किया तो वहाँ की जितनी भी पब्लिक थे उन्हें देखना चाहते थे कि कौन गा रहे हैं। तो वो छः साल की या सात साल की उम्र थी तो वो देख नहीं पाती थी। तो वहाँ की जो लोग हैं वो उनको जो है एक टेबल पर उठा के रखे, जो पब्लिक उनको देखे। जब उन्होंने गाया तो तकरीबन उस जगह पर पब्लिक ने दस गाने इनसे गवाए। तब तक में उधर लता मंगेशकर जी, किशोर दा, जितने भी कलाकार आए हुए थे वो सब उधर से आ गए। तो सारे पब्लिक डिमांड करते रहे। तो वहाँ के जो वॉलेंटियर लोग थे सब बोले कि बस अब जो है छोटी बेबी लता को हम फिर नेक्स्ट टाइम आप लोगों को प्रेजेंट करेंगे, तो अब हम इनका प्रोग्राम यहीं ख़त्म करते हैं। तो फिर इनके बाद जो है सारे जो बम्बई का जो भी आर्टिस्ट लोग आए हुए थे उनका भी प्रोग्राम हुआ और इस जरिए जो है उनको गाने का मौका मिला। तो इस प्रकार से इसकी सिंगिंग का सफ़र जो है यहाँ से स्टार्ट हुआ। धीरे धीरे जो है सभी लोग जानते गए, इसके फैमिली में बात पहुँची। फिर इनके पिताजी ने संगीत का शिक्षा ग्रहण करने के लिए इनके भेजा गया और इस तरह से अपना शिक्षा प्रदान की। फिर वहीं शिक्षा के क्रम में ही वहाँ जो है प्रोड्यूसर डायरेक्टर का आगमन हुआ, इनको सुना गया और तब जाके वहाँ से जो है अपनी फिल्मी कैरियर को वहाँ से संवारा। तो आइए हम इनकी गाई हुई सिंगिंग की कुछ सॉन्ग हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं, जो वैसे तो बहुत सारे सॉन्ग हैं लेकिन ये जो पांच सॉन्ग हैं अक्सर खास करके हमेशा बजते हैं और हमेशा हम लोग सुनते हैं और उस सॉन्ग के ज़रिए हम लोग इतनी आनंद उठाते हैं, इतनी आनंद उठाते हैं। तो आइए चलिए हम उस सॉन्ग को प्रेजेंट करते हैं और आप लोगों को ये वीडियो में मिल जाएंगे सारे सॉन्ग। तो चलिए मैं सॉन्ग का नाम बताता हूँ। जो पहला नंबर पर सॉन्ग है उस सॉन्ग का नाम है, उस सॉन्ग का बोल है ओ रे मेघा ओ रे मेघा। इतनी बेहतरीन से गाए हैं hemlata ji ने। जब ये सॉन्ग आप सुनिएगा तो दिल को छू जाएगा और इतनी बेहतरीन लगती है सुनने में, जो इसका भी मैं लिंक दिया हूँ और इसे ज़रूर सुनिएगा। चलिए फिर आगे नेक्स्ट सॉन्ग के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट जो है अखियों के झरोखों से, ये सॉन्ग तो कौन दिन ऐसा नहीं है जो हम लोग नहीं सुनते हैं। ये आज भी उतनी ही पॉपुलर है जैसे लग रहा है आज ही रिलीज हुआ है। तो इस तरह से हम इस सॉन्ग को भी बहुत मज़ा लेते हैं और ये भी सॉन्ग मैंने आपको वीडियो में डाला है तो इसे भी सुनिएगा। चलते हैं फिर नेक्स्ट सॉन्ग की ओर।
नेक्स्ट सॉन्ग है चित चोर तेरी बांसुरिया। ये भी सॉन्ग इतनी मधुर है, इतनी अच्छा लगता है ये सॉन्ग। जब ये सुनिएगा तो सुन के मज़ा आ जाएगा और बार बार सुनने का मन आएगा। बहुत ही बेहतरीन सॉन्ग है और इसे आप लोग ज़रूर सुनिएगा। मैं सारे वीडियो का लिंक दिया हूँ और उसे सुनिएगा ज़रूर। चलिए फिर हम नेक्स्ट सॉन्ग की ओर चलते हैं। और ये सॉन्ग ये सॉन्ग के बारे में तो क्या कहना, इतनी मधुरता और इतनी प्यारी, आज भी जैसे लगता है कि उस ज़माने में जब कृष्ण भगवान ने जो झूला झूलते थे और उस पर जो ये हीरोइन जो अदाकारी की है, ले तो आए हो हमें सपनों की गाँव में, ऐसी मधुरता और ऐसी चार्मिंग लगती है ये सॉन्ग जो कभी भी रिपीट मोड पर ही सुनने की मन होती है और आज भी हम लोग सुनते ही है और इसको सुन के इतनी ज़्यादा मज़ा आता है जो क्या कहना। तो चलिए इसे भी सुनते हैं और आगे बढ़ते हैं सॉन्ग की ओर। और ये सॉन्ग, ये तो अमर सा हो गया ये सॉन्ग उत्तर भारतीय के लिए, भोजपुरी सिनेमा के लिए। आज भी ये सॉन्ग इतने इस पर कॉपी बने हैं, इतने तरह के बने हैं जो ऐसा कोई भी सॉन्ग नहीं है जो भोजपुरी में ऐसा बना होगा। कौन दिशा में लेके चला रे बटोहिया, आज तक भी कानों में गूंजते हैं जैसे कि कल ही रिलीज हुए हैं। तो सारे सॉन्ग का मैं लिंक वीडियो में दिया हूं और आप लोग देखिए, एंजॉय कीजिए और इसी तरह से हमारे चैनल को आशीर्वाद दीजिए। मैं इसी तरह का वीडियो और लाते रहेंगे और आप लोगों से रूबरू होते रहेंगे। और इस चैनल को ढेर सारा प्यार दीजिए, न्यू है, आगे बढ़ने का मौका दीजिए ताकि हम इस तरह से बहुत सारे हम आप लोगों के सॉन्ग, मूवी, ढेर सारे एंजॉयमेंट, इंटरटेनमेंट का जितनी भी चीज़ें हैं मैं अपने चैनल पर लाते रहेंगे। और इसी तरीक़ा से आप लोग अपनी प्यार बरसाते रहिए, चैनल को आगे बढ़ाते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, तब तक के लिए।